नमस्कार दोस्तों, welcome to Pocket Affairs. तो हाल ही में 216 फीट के statue of equality का इनॉग्रेशन किया गया है बाय PM modi, जो कि स्थित है Hyderabad इन telengana स्टेट। और इस स्टेचू का संबंध है भक्ति मूवमेंट से और statueofequality दुनिया का सेकेंड लार्जेस्ट स्टेचू है इन सिटिंग पोजीशन। और इस स्टेचू को रामानुज स्टेचू भी कहा जाता है क्योंकि ये स्टेचू संबंधित है इलेवेंथ सेंचुरी के संत ramanujacharya जी से। और आज 2022 में हम सेलिब्रेट कर रहे हैं उनकी 1000 बर्थ एनिवर्सरी। और इस स्टेचू को बनाया गया है पंच लोहा से, मतलब इसे बनाने में पांच प्रकार के मेटल्स का यूज़ किया गया है, गोल्ड, सिल्वर, कॉपर, ब्रास और जिंक का। अच्छा, तो statueofequality को बनाने में कॉस्ट कितनी आई है? तो अभी तक बताया जा रहा है कि लगभग 1000 करोड़ का खर्चा आया है इसे बनाने में। और ये सारा पैसा दिया है संत ramanujacharya जी के भक्तों, उनके डेवोटीज़ ने। सरकार का इसमें कोई पैसा नहीं लगा है। और, अ, इस स्टेचू का आइडिया दिया था श्री चिन्ना जीयर स्वामी जी ने। और संत ramanujacharya जी का भक्ति मूवमेंट में काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन था। और, अ, कई ग्रेट इंडियन, अ, थिंकर्स जैसे कबीर, मीराबाई, रामदास जी इंस्पायर हुए थे उनसे। और ramanujacharya जी ने एक और फेमस कॉन्सेप्ट, अ, वसुधैव कुटुंबकम को काफ़ी फैलाया था, जिसका अर्थ है कि संपूर्ण संसार एक परिवार है और जिसका यूज़ इंडियन गवर्नमेंट और हमारे पीएम कई इंटरनेशनल, अ, प्लेटफॉर्म्स पर करते हैं और पूरी दुनिया में इसे एडमायर भी करती है। और आज आप सबको पता होगा कि सेवेंथ सेंचुरी में भक्ति आंदोलन की शुरुआत हुई थी इन साउथ इंडिया, जो कि बाद में पूरे भारत में फैला था। तो उम्मीद है आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। इसी के साथ ख़त्म करते हैं वीडियो को। धन्यवाद।